जो टॉपिक है, हम वो रूट टचअप के ऊपर बात करने वाले हैं। गाइस जब हम रूट टचअप करते हैं तो हमें किस तरीके से मिक्सिंग रेशियो वगैरह रखना चाहिए विद Fashion Shade या नॉर्मली जो आप करते हो। जब हमारे पास कोई क्लाइंट आती है तो आपको पता होगा जैसे कि उनके फोर नंबर के हेयर हैं, उनके ग्रे कवरेज करने हैं आपको, ग्रे कवरेज करने हैं। तो गाइस यहाँ पर बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाता है हमारा। हम क्या करते हैं, फोर नंबर ट्यूब के साथ ट्वेंटी वॉल्यूम लेके उसे मिक्स करके लगा देते हैं। यहाँ हमारा बात जो होता है वो सिंपल हो जाती है। और जो इसका जो मिक्सिंग रेशियो होता है गाइस वो आप ट्यूब के ऊपर देखा होगा आपने, वन इंस टू वन होता है, कभी one is to one and half या फिर वन इंस टू तो बहुत कम होता है। ये मिक्सिंग रेशियो ज़्यादा रहता है, लॉरियल में ये रहता है, स्टिक्स में ये रहता है। गाइस मुश्किल हमें तब होता है जब ग्रे कवरेज के साथ प्लस Fashion Shade क्लाइंट को चाहिए। ग्रे कवरेज तो चाहिए चाहिए, प्लस Fashion Shade भी चाहिए। तो यहाँ पर गाइस क्या होता है, जब नॉर्मली मान लीजिए क्लाइंट के जो हेयर है वो है सिक्स पॉइंट थ्री के हेयर है, सिक्स पॉइंट थ्री के हेयर है, तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, हम जब six point three colour twenty volume में मिक्स करके लगाएंगे तो यहाँ पे क्लाइंट के जो हेयर है वो ग्रे कवरेज नहीं होगी, क्योंकि गाइस जो Fashion Shade है वो प्रॉपर ग्रे कवरेज नहीं करती है। इसमें हमने क्या करना पड़ेगा, हमें मान लीजिए क्लाइंट के ग्रे कवरेज करनी है आपको और ग्रे हेयर जो है वो थर्टी परसेंट है, थर्टी परसेंट है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तीस ग्राम आपको सिक्स पॉइंट थ्री की ट्यूब लेनी है, प्लस सिक्स नंबर उसमें जो ऐड करना है वो करना है आपको दस ग्राम, और आपको इन सबको ट्वेंटी वॉल्यूम में मिक्स कर लेना है, तब जाके आपको ग्रे कवरेज मिलेगी। क्यों गाइस, क्योंकि ग्रे कवरेज हमेशा बेस शेड ही करता है, तो उसमें मैंने सिक्स नंबर का बेस ऐड किया है। इसी तरीके से आपको मैं बता दूं, अगर फिफ्टी परसेंट ग्रे हेयर है तो आप क्या करोगे, six point three colour tube लोगे plus six number fifty percent. तो गाइस मान लीजिए आपने तीस ग्राम सिक्स पॉइंट थ्री लिया है तो तीस ग्राम आप सिक्स नंबर लोगे, आधा आधा, plus twenty volume, sorry guys इधर एम एल लिख दिया मैंने, वॉल्यूम डेवलपर यानी। और गाइस अगर क्लाइंट के hair seventy five percent grey hair है तो आप इधर six point three plus six number तो लोगे लोगे ट्वेंटी वॉल्यूम में। तो मिक्सिंग करनी है इस कलर ट्यूब की रेशियो की, इधर क्या करनी है आपको, सिक्स पॉइंट थ्री जो कलर है यहाँ पे देखो ग्रे कवरेज ज़्यादा करनी है तो इसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी, इसकी कम हो जाएगी। क्या हो जाएगी, टेन एम एल जो है, टेन ग्राम आपको सिक्स पॉइंट थ्री लेनी है और तीस ग्राम आपको बेस शेड लेनी है और ट्वेंटी वॉल्यूम में आपको मिक्स करके लगा देना है, तब जाके आपको ग्रे कवरेज अच्छे से मिल पाएगी।
और गाइस कभी कभी कभार क्या होता है कि किसी के हेयर जो होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा थिन होते हैं और वो अगर Fashion Shade का रूट टचअप कराते हैं, मान लीजिए उनके जो हेयर हैं लेंथ पर सेवन पॉइंट थ्री हेयर है, अब जो उनके जो लेंथ के हेयर है वो न्यू ग्रोथ आ चुकी है, ये सारी जितनी भी है इस पर Fashion Shade है सेवन पॉइंट थ्री, वही जो हेयर है इतने सिर्फ इस पर न्यू ग्रोथ आ गया है, न्यू ग्रोथ आ चुकी है। क्लाइंट को यही कलर रूट्स पर चाहिए और काफ़ी ज़्यादा थिन हेयर होते हैं, तो हम क्या करते हैं seven point three colour plus twenty volume में लगा देते हैं। और रूट्स पे कलर जो होता है इस काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा आ जाता है, वाइब्रेंट आ जाता है अकॉर्डिंग टू लेंथ। तो हमें यहाँ क्या करना होता है, हमेशा जब हम रूट्स पे कलर लगाते हैं तो एक लेवल नीचे लगाते हैं अकॉर्डिंग टू लेंथ। जैसे लेंथ पर सेवन पॉइंट थ्री है तो हम रूट्स पर थिन हेयर पे सिक्स पॉइंट थ्री यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि रूट्स पर काफ़ी ज़्यादा हीट होती है। रूट्स पर हीट के कारण कलर हमारा और वाइब्रेंट दिखता है। और स्कैल्प, जो क्लाइंट की स्कैल्प होती है ना, तो सनलाइट और सारी जो लाइट होती है सब हमारे टॉप एरिया पे ही पड़ती है, तो एक लेवल वो वैसे लिफ्ट दिखता है हमें। तो हमेशा जो लेंथ पर आप कलर यूज़ कर रहे हो एक डेप्थ को एक लेवल नीचे करके क्लाइंट को कलर लगा सकते हो आप, जैसे सिक्स पॉइंट थ्री आप उन्हें लगा सकते हो। तो mixing ratio guys twenty volume वगैरह की आपको पता ही है, वो कलर ट्यूब पे मेंशन होती है, उनकी जो बराबर बराबर होती है, वन टू वन एंड हाफ होती है। ठीक है गाइस, वन टू ये हाफ से लिखा है, इसका जो मिक्सिंग रेशियो होता है one to one and half, वो कलर ट्यूब के ऊपर आपके मेंशन हो गया। आई होप गाइस आपको अच्छे वीडियो समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, and don't forget to press the bell icon.